नमस्ते साथियों, मैं हूं उदयपुर से एडवोकेट Mukesh Kumar Gopawat. आज हम बात करेंगे cheque bounce के मामले में परिवादी यानी जिसने पैसा दिया है उसके, या अभियुक्त जिसने पैसा लिया है उसके दिमाग में कुछ ऐसी गलतफहमी बैठी होती है, या समाज के लोग कुछ इस प्रकार की गलतफहमी बिठा देते हैं जिसको आधार मानकर वो ये सोचता है कि मैं तो मुकदमा जीत जाऊंगा, मगर बाद में फैसला आने पर उसको पता चलता है कि नहीं यार, ये मैंने तो सोचा ही शुरू से ही गलत था। तो ऐसी गलतफहमी या गलत धारणाएं आपको नहीं रखनी है और उन गलतफहमियों को लेकर आपको मुकदमा नहीं लड़ना है। यानी कि कुछ आधार ऐसे जो आप मान लेते हो कि इन आधार पर मैं चेक का मुकदमा जीत जाऊंगा, उन आधारों को आप कभी नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले जो बात करता हूं, देखो अभियुक्त के पक्ष में अभियुक्त क्या सोचता है कि ये देखिए ए और बी, ये भी अभियुक्त जिसने पैसा लिया है ना परिवादी। तो अभियुक्त ये कहता है, इसके दिमाग में बात होती होती है कि परिवादी जो है उसको ये बताना पड़ेगा कि पैसा किसके सामने दिया। तो ये अभियुक्त की गलतफहमी है, ठीक है। परिवादी ये कहता है कि मैंने किसी के सामने पैसा नहीं दिया, मैं और अभियुक्त अकेले थे, ये कोर्ट इस बात को मानती है, यानी कि उसके गवाह की जरूरत नहीं है। तो अभियुक्त के दिमाग में ये बात बैठी हुई है कि किसके सामने पैसा दिया मैं पूछूंगा, अगर वो किसी का नाम नहीं बताएगा तो मैं मुकदमा जीत जाऊंगा, ऐसा नहीं है। ये गलतफहमी वो नहीं पाले। दूसरा, अभियुक्त के दिमाग में ये बात बैठी रहती है कि चेक किसने भरा ये परिवादी को बताना पड़ेगा, मैंने नहीं भरा है, और परिवादी ये नहीं बताएगा तो मैं मुकदमा जीत जाऊंगा। ये भी अभियुक्त की गलतफहमी है, क्योंकि परिवादी क्या बोलेगा कि मुझे पता नहीं चेक किसने भरा, चेक तो अभियुक्त भरवा के लाया था, मेरे सामने सिर्फ हस्ताक्षर किए थे। उस वो सिर्फ इतनी सी बात बोलेगा, कोर्ट उसकी बात को मानती है। और अभियुक्त ये बोलेगा कि साहब किसने चेक भरा है, नहीं किसी ने चेक बताए, नाम बताए, तो परिवादी को नाम बताना जरूरी नहीं। तीसरी बात जो अभियुक्त के दिमाग में गलत बैठी होती है वो ये है कि और कोई लिखा पढ़ी, इतना पैसा दिया तो कोई लिखा पढ़ी भी होगी, लिखा पढ़ी बताओ, लिखा पढ़ी नहीं बताएगा तो मैं मुकदमा मैं जीत जाऊंगा। तो अभियुक्त के दिमाग में यह भी एक बहुत बड़ी गलतफहमी है, उसको ये नहीं रखना चाहिए कि लिखा पढ़ी होगी तो ही मैं ये चेक का मुकदमा बी ए जीतेगा, यानी परिवादी जीतेगा। लिखा पढ़ी चेक अपने आप एक लिखा पढ़ी है, और कोई स्टाम्प कागज लिखा पढ़ी की जरूरत नहीं है। कोर्ट आपके इस आधार को कि इसके पास और कोई लिखा पढ़ी नहीं है चेक के अलावा, तो ये मुकदमा मैं जीत जाऊंगा, ये नहीं चलेगा। यानी आपका ये आधार की लिखा पढ़ी नहीं है तो मुकदमा अभियुक्त पक्ष में आएगा, ये गलत है, ठीक है ना। यानी लिखा पढ़ी की जरूरत नहीं होती। चौथी चीज ये बात है कि परिवादी पैसा कहां से लाया।
ये उसको बताना पड़ेगा। अभियुक्त के दिमाग में बात बैठती है कि वो पैसा कहाँ से लाया उसको बताना पड़ेगा, उसने इनकम टैक्स भरा कि नहीं भरा ये बताना पड़ेगा। तो ये भी अभियुक्त की ये गलतफहमी है। परिवादी पैसा कहाँ से लाया ये बताने के लिए परिवादी पाबंद नहीं है। बस उसका सिर्फ ये कहना कि मेरे घर पर पैसे पड़े थे, मैंने इकट्ठे कर रखे थे, यही बात काफी है। यानी कोर्ट उसकी ये बात मान लेगी और आपको ये परिवादी पैसा कहाँ से लाया ये आपकी बात नहीं चलेगी। आप ये साबित कर सकते हो अभियुक्त के परिवादी के पास इतनी हैसियत नहीं है वो इतनी बड़ी रकम दे सके, तो ये आपको साबित करने के बाद आपको सिर्फ आपका ये कहना कि वो पैसा कहाँ से लाया साहब ये बताए, तो ए का बताना जरूरी नहीं, और सिर्फ यही बोलेगा कि मेरे घर पे पड़े थे। आपको साबित करना है पैसा कहाँ से लाया या इसकी स्थिति नहीं है। तो ये बात भी अभियुक्त की जो गलतफहमी है। देखो ऐसा नहीं है कि इतनी सारी बात बता के मैं अभियुक्त को हौसला डाउन करना चाहता हूं। मैंने कई सारे मुकदमे अभियुक्त के पक्ष में बनाए, परिवादी के पक्ष में बहुत कम मुकदमे बनाए, मगर लोगों के दिमाग में ये बात है, गलतफहमी बैठी होती है, वो मुकदमा लड़ते रहते हैं, लड़ते रहते हैं और बाद में इन आधारों को ये मान लेता है अभियुक्त की मैं इस ये सब बातें पूछूंगा और मैं मुकदमा जीत जाऊंगा। तो गलतफहमी में नहीं रहे, इसलिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। जीतने के क्या आधार है, जीतने की क्या प्लानिंग है, वो सारी मैंने अलग अलग वीडियो बता रखी है। देखें, इस वीडियो को भी अवश्य देखें, क्योंकि आप जो आधार ले रहे हो कहीं वो आपका आधार गलत तो नहीं। फिर अभियुक्त के दिमाग में आता है कि इसके पास मेरे को पैसा दिया तो क्या लाइसेंस है, ब्याज पे पैसा देने का लाइसेंस है? पहली बात तो अभियुक्त कहता ही नहीं कि मैंने ब्याज पे दिया, परिवादी कहता ही नहीं है। अभियुक्त का ये प्रश्न है कि साहब इस पर लाइसेंस नहीं है इसलिए मैं मुकदमा जीत जाऊंगा, ये बात भी नहीं चलेगी। ये सिर्फ यही बोलेगा कि मैंने हाथ उधर दिए इतने, भले पांच लाख और चार लाख, मैंने कोई ब्याज पे नहीं दिया था, तो इसकी बात मानेगी। यानी कोर्ट ए के पक्ष में पूरा मामला जाता है। बी के पक्ष में लाने के लिए बहुत माइंड लगाना पड़ता है, बहुत दिमाग लगाना पड़ता है शुरू से ही, तब जाके कहीं अभियुक्त जीतता है। तो ये आधार आप ले रहे हो इसके पास लाइसेंस नहीं है मैं मुकदमा जीत जाऊंगा, ऐसा नहीं है। फिर जो दूसरी एक बात और अभियुक्त के दिमाग में जो गलतफहमी बैठी होती है कि ए ने पैसा देने की तारीख परिवाद में नहीं लिखी है, कब पैसा दिया, इस आधार पर मैं मुकदमा जीत जाऊंगा, यह भी अभियुक्त की गलतफहमी। आप जब उससे पूछोगे कि आपने परिवाद में नहीं लिखते जनरली कब पैसा दिया, वो बोल देगा जो चेक में तारीख लिखी है उसे छह महीने पहले दिया, पांच महीने पहले दिया, मुझे पक्की तारीख याद नहीं, मगर लगभग इतना समय हुआ। तो इस बात को कोर्ट मानेगी न कि अभियुक्त ये तारीख न लिखने के कारण मुकदमा खारिज हो जाएगा, इसी बात नहीं चलेगी। तो जो मैंने बात बताई है, देखो कुछ बातें और बताता हूं मैं। किसके सामने दिया इस आधार पर नहीं चलेगा अभियुक्त का मामला। चेक किसने भरा ये भी पक्का आधार नहीं है, और लिखा पढ़ी होनी जरूरी नहीं है, पैसा कहाँ से लाया ये बताना जरूरी नहीं है, लाइसेंस होना जरूरी नहीं है, और किस तारीख को दिया ये मामला भी तारीख बतानी परिवाद में ज़रूरी, बाद में वो बता देगा किस तारीख को दिया। यानी कि अभियुक्त के दिमाग में जो इस प्रकार के जो गलतफहमी बैठी होती है, और वो गलतफहमी होता है कि मैं साहब के सामने ये बोलूँगा ये बोलूँगा, इस आधार में मुकदमा जीत दूँगा, इस आधार पे आप मुकदमा नहीं जीतते हो। कुछ गलतफहमियाँ परिवादी के दिमाग में बैठी होती है। देखो, अभियुक्त को अपना मुकदमा जीतने के लिए ठोस आधार लेने पड़ते हैं। कितने? आपके मुकदमे में आपने जीतने के लिए क्या ठोस आधार लिया, इस पर आप अलग अलग वीडियो बना रखे हो देखें, या आपके ऊपर किसी ने झूठा मुकदमा लगा दिया है, आपके खाली चेक का दुरुपयोग कर लिया है, आपको परेशान कर रहा है, आपने पैसा दे चुके हो फिर भी आपको परेशान किया जा रहा है, या आपका चेक गुम गया है, या आपने पैसा दे दिया और चेक उसने बाद में लगा दिया है, तो ये जो मेरा नंबर दिया गया है इस पर कॉल करके आप मुझसे सलाह ले सकते हो। मुझसे सलाह लेने के क्या करना है आपको, आपके पास कोई भी गौशाला, कोई भी गौशाला जो आपके पास है, वहां पर आपको पाँच सौ रुपये की रसीद कटवानी है और उसकी फोटो मेरे नंबर पर व्हाट्सएप करनी है, या अगर गौशाला नहीं है तो तीन सौ रुपये इस नंबर पर गूगल पेमेंट कर दे, उससे भी आपकी बात मुझसे हो जाएगी। ये मुझसे बात करने का तरीका। बाकी आप आपके वकील साहब से भी पूछ सकते हो कि हम मुकदमा जीतने का क्या आधार लिया। परिवादी को कुछ बातें होती है, परिवादी कहाँ गलती करता है कि वो दो बातें ले लेता है। एक तरफ तो वो कह देता है कि साहब मैं इस कारण से मेरे पास इसने चेक आया, एक कोई लिखा पढ़ी बता देता है, या दूसरा कोई अन्य कारण ले लेता है। तो इसमें मेन मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, पर जो दो कारण वो ले रहा है वो दोनों कारण अगर मैच नहीं होते हैं तो मुकदमा हार जाता है परिवादी। दूसरा, परिवादी की जो जीरो होती है, यानी सामने वाला जो क्रॉस प्रश्न पूछता है, उस क्रॉस प्रश्न में ज्यादातर परिवादी गलत उत्तर देते थे, जिसके कारण भी मुकदमा हार। इसके लिए आपको क्या करना है, आपके कोई भी वकील साहब है जो मुकदमा लड़ रहे परिवादी के, उनको बोलना है कि मेरे जो सामने वाला क्या पूछेगा उसके प्रश्न और उत्तर, लगभग पचास से साठ प्रश्न बना देवे। ये पूछे तो ये बोलना, ये पूछे तो ये बोलना, ये पूछे तो ये बोलना, तभी ये परिवादी की जीरा कंप्लीट हो पाएगी और जीरा में गड़बड़ होते ही मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको आपके वकील साहब से पहले प्रश्न उत्तर बनाना, ऐसा नहीं कोर्ट में जाकर खड़े हुए चलो चलो तुम्हारे बयान होंगे, मामला पूरा चौपट हो जाएगा। आपको प्रश्न उत्तर पहले से बनाने हैं, आपके वकील साहब से बनाने हैं। आप चाहो तो मुझसे भी आपके प्रश्न उत्तर बनवा सकते हो, अभियुक्त भी बनवा सकता है कि साहब क्या क्या पूछूं तो मुझे फायदा होगा, और परिवादी बना सकता है कि परिवादी तो प्रश्न भी बनाएगा और मैं उत्तर भी उसके लिख के दूंगा, प्रश्न और उत्तर दोनों, कि भैया ये पूछे तो ये बोलना। वैसे आपको ये काम आपके वकील साहब से ही करवाना चाहिए। अगर आपके वकील साहब के पास ज्यादा टाइम नहीं है, वो नहीं बना के दे रहे हैं, तो आप मुझसे ही बना सकते हो, या वो बना रहे हैं और आप चाहते हो वकील साहब आप भी बना दो, मेरा डबल सुरक्षा हो जाएगी, मामला लाखों का है, और इधर तो बहुत कम पैसों में काम हो रहा है, तो जो भी मेरी फीस है नॉमिनी फीस, वो देकर आप मुझसे प्रश्न उत्तर बनवा सकते हो। ये वीडियो बनाने का पीछे मेरा ये उद्देश्य था कि जो परि-, परिवादी या अभियुक्त है जिनके दिमाग में गलतफहमी बैठी होती है कि यार इस ये जो पांच छह बिंदु बताए इनके आधार पर मुकदमे की हार जीत हो जाए, तो मुकदमे की हार जीत इनके आधार पर नहीं होगी। मुकदमे की हार जीत किन आधार पर होगी उस पर मैं कम से कम तीस चालीस वीडियो बना चुका हूँ, अलग अलग टॉपिक पर अलग अलग वीडियो बना चुका हूँ। तो आप उनमें से आप कौन सा आधार लेते हैं, यानी आप डिफेंस क्या लेते हैं, वही डिफेंस आपकी शुरू से अंत तक चलेगी। चाहे नोटिस का जवाब देना हो, चाहे बैंक में स्टॉप पेमेंट कराना हो, चाहे थाने में रिपोर्ट देनी हो, चाहे जीरे में कुछ क्या प्रश्न पूछने क्या नहीं पूछने, क्या टेक्निकल आधार पर मुकदमा खारिज होता है तो टेक्निकल आधार आपको देखने चाहिए। ये सारे बातें आप देखोगे तभी आपका चेक का मुकदमा आपके पक्ष में जाएगा। यानी चेक का मुकदमा अभियुक्त या परिवादी दोनों हल्के में नहीं ले। परिवादी ये नहीं सोचे कि मैं तो मुकदमा जीत जाऊंगा, क्योंकि अब जो मुकदमे के हार जीत के रेशो आ रहे हैं वो परिवादी के कई सारे मुकदमे खारिज हो रहे हैं छोटी छोटी टेक्निकल बातों पर भी, क्योंकि कोर्ट को लगना लग गया है कि परिवादी कहीं ना कहीं परिवादी झूठे चेक के मुकदमे ला रहा है, झूठे अमाउंट ज़्यादा भर रहा है, तो उसके आधार पर भले आप झूठे नहीं भर रहे हो पर ज़्यादातर मामले इस प्रकार से आ रहे हैं, उसका नुकसान आपको भी हो सकता है। तो आपको आपके मुकदमे में जीतने के लिए पूरा ध्यान लगाना है, वकील साहब से लगातार आपके वकील साहब से मिलता रहना है, और मेरी सलाह चाहो तो मुझसे भी आप सलाह ले सकते हो। तो मैं हूं उदयपुर से एडवोकेट Mukesh Kumar Gopawat। वीडियो पसंद है तो लाइक करें। Thank you.